मैंने घर में पड़े कुछ बेकार सामान से एक मज़बूत प्लांटर स्टैंड बनाया। आपके साथ इसकी शेयरिंग भी की थी तो थोड़ी थोड़ी हाइलाइट्स आप देख लीजिए कि कैसे बनाया। पर आगे का काम मैंने आपसे कहा था कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी तो वही ये वीडियो है। इसमें हम आपको इसे डेकोरेट करना भी दिखाएँगे, बताएँगे। तो मैंने कुछ गिट्टी मोरंग जो घर में बेकार पड़ी थी और पड़ा हुआ था, एक पेंट का बकेट टूटा हुआ था तो बस इस तरीके से ये लोहे का पाइप भी टंकी में से निकला हुआ, बचा हुआ पड़ा था, एल शेप का था तो मैंने सोचा क्यों ना इसे यूज़ कर ले। तो बस मैंने एक प्लांटर स्टैंड इससे बना लिया। तो इस तरीके का ये वज़न हो जाने की वजह से ये आ, बहुत सपोर्टेबल प्लांटर तैयार स्टैंड तैयार हुआ है। इसमें आपके 10 से 15 पॉट आप आराम से हैंग कर सकते हैं और काफ़ी कम जगह ये लेगा। तो बस थोड़ा सा डैमेज डैमेज था तो मैंने इसको एक लॉक का शेप दिया हुआ था और फिर इसको पेंट करना बचा था। मैंने एक सीख की हेल्प से इसमें हल्का हल्का स्क्रैच भी किया। तो इतना ये तैयार हो गया था। फिर मुझे टाइम नहीं मिला कि मैं इसको डेकोरेट करती, क्योंकि गार्डनिंग का काम वैसे काफ़ी रहता है। फिर उसके बाद का काम आप देखिए कि मैंने लिया है वाइट पेंट और इसको पेंट कर दिया। पेंट करने के बाद इसमें काम बाकी था इसके लोहे की रॉड को पेंट करना। तो मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर को चूज़ किया और फिर इसको भी पेंट किया। ये लोहे का पेंट है, इनेमल पेंट है और 30 से पैंतीस रुपये में आपको ये छोटी सी शीशी मिल जाएगी। और बस एक कॉटन स्पंज या फिर फैब्रिक की हेल्प से आप इस पर पेंट कर दीजिए। अगर कपड़े की हेल्प से करते हैं तो बहुत कम पेंट लगता है, ब्रश वगैरह में नहीं जाता और तारपीन की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इस तरीके से मैंने पूरी इस आयरन रॉड को पेंट कर दिया। अब हमारा ये प्लांटर स्टैंड कंप्लीट हो गया, सूख गया। तो चलिए इसमें हम पॉट्स लगाते हैं, लेकिन उससे पहले ये कलर मैंने बनाया हुआ था एक प्लांटर, जो कि आप देख रहे हैं बॉटल से बनाया है और बिना डोरी का, जिसमें डोरी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। वही पेंट बचा था तो फ़िलहाल हम इसमें लगा देते हैं। ये एक वॉल पेंट है पर्पल कलर का, तो फ़िलहाल मेरे पास कलर्स हैं नहीं, तो बस मैंने इसको लगा दिया। अब ये काफ़ी खूबसूरत दिखाई देने लगा है इस तरीके से। तो अब देखते हैं कि इसमें हम प्लांटर कैसे अरेंज करते हैं और साथ साथ में आप ये देखिए कि कौन-कौन से प्लांट आप छोटे-छोटे पॉट्स में लगा सकते हैं। तो पहला प्लांटर ये है, ये बॉटल प्लांटर मैंने इसी को मद्देनज़र रखते हुए बनाया था।
इसमें क्या है कि डोरी की ज़रूरत नहीं पड़ती। दूसरी बकेट मैंने ये भी आपके साथ शेयर की थी। इसमें मैंने स्वीट पोटैटो वाइन की दोनों कटिंग लगाई थी, पर्पल और ग्रीन। और साथ में एक पॉट ये येलो वाला, ये भी बॉटल को मैंने कट करके बनाया, पर्पल हार्ट और इसमें अल्टरनेंथरा लगा है। साथ में एक बास्केट इसमें और टांगने की जगह है। तो यहीं पर नीचे रखी हुई है वाइट कलर की बास्केट, इसमें वन रिंग जीव है और इसमें है मैक्सिकन पिटूनिया और साथ में अल्टरनेंथरा भी है और एक ये विन का, वाइट विन का। तो ये तो तैयार ही है, इसको मुझे यहाँ हैंग करना है। तो उस तरफ से पाइप के कुछ भी नहीं है, तो बस मुझे उस तरफ से डालकर यहाँ तक लाना है। तो मैंने इसको हैंग कर दिया। अब ये देखिए one two three four five six, six bucket हो गई। मैं एक प्लांटर के दोनों पॉट्स को गिन रही हूँ। तो इस तरीके से दोनों तरफ हमारे पॉट्स कवर हो गए और बीच में hanging basket अभी और भी आ सकती हैं और पर्पल वाले भी। तो ये तीनों hanging basket में ये देखिए सिक्स पॉट हो गए और बकेट मिलाकर सेवन एट। इसके अलावा इसमें छोटे-छोटे प्लांटर्स अगर आप और भी बनाते हैं ना, तो बीच-बीच में जो स्पेस है वहाँ हैंग कर सकते हैं। और इनको हैंग करने के बाद देखिए अभी मैं और इसमें अरेंज करूँगी। तो मैं पॉट्स देखती हूँ अपने गार्डन में कहाँ कहाँ रखे हुए हैं और किस तरीके से मैं इसमें लगा सकती हूँ। तो मैं कुछ और लेकर आई और मुझे कहाँ समझ में आया, ये जो मैंने सीमेंट का बनाया हुआ है उस पर मुझे रखने के लिए, तो वहाँ पर रख रखे जा सकते हैं पॉट। और उसमें क्या लगा हुआ है देखिए, आप रियो प्लांट लगा सकते हैं कटिंग से, स्नेक प्लांट लगा सकते हैं, ये एक हैंड प्लांट है। तो इसमें मैंने अभी आपके साथ ही दिखाया था, प्रोपोगेट किया था और साथ में चाइनीज़ वायलेट है इस तरह का। और एक ये जगह खाली है तो यहाँ आप छोटा या बड़ा दो बांधिए या एक बांधिए। तो मैंने एक पॉट यहाँ से और खोज कर लेकर आए हैं, बना ही हुआ पॉट था, मिट्टी भरी हुई थी। तो मैंने यहाँ डोरी के हेल्प से कुछ इस तरीके से बांध दिया और दो तीन छोटे-छोटे पॉट अभी और भी बांध सकते हैं आप। इसमें पंद्रह से बीस प्लांटर्स को आराम से हैंग कर सकते हैं। तो ये डीआईवाई, ये प्लांटर स्टैंड बहुत काम का है और इसमें मेरा कुछ भी खर्च नहीं है, घर में ही पड़े सामान से मैंने इसे बनाया। तो एक लाइक तो बनता है इस आइडिया के लिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अभी मैं इसमें और भी पॉट्स लगाने वाली हूँ।